Dear students, welcome in math class. Chapter हमारा first real number exercise 1.3 sum number first करेंगे हम। Prove that root five is a irrational number. हमने प्रूव करना है कि रूट फाइव इरेशनल नंबर है। वैसे तो पता ही है इरेशनल नंबर जो रूट के अंदर होती है, जो परफेक्ट स्क्वायर रूट नहीं बनती, रूट के अंदर जो प्राइम नंबर होते हैं हमारे इरेशनल नंबर ही होते हैं। तो हमने प्रूव करना इरेशनल मतलब which number can not be write in the form of P by Q, जिसको पी बाई क्यू की फॉर्म में राइट नहीं कर सकते वो सभी हमारी इरेशनल नंबर होती है। इसके लिए हम इसमें क्या मान के चलेंगे, इसका उल्टा यानी रैशनल का उल्टा क्या इरेशनल, तो हम लेट करेंगे, लेट यानी कंट्राडिक्शन मान के चलेंगे हम, let root five is a rational number. अब हमने इसको इसका उल्टा मान लिया, ठीक है। तो root five is a rational number. अब, अब हमें पता है कि रैशनल नंबर को हम पी बाय क्यू की फॉर्म में राइट कर सकते हैं, तो इट मीन्स ये अगर रैशनल है तो इसको हम राइट कर सकते हैं रूट फाइव को किस फॉर्म में, पी बाय क्यू की फॉर्म में, ठीक है। तो लेट रूट फाइव जो है equal to P by Q. एक इंपॉर्टेंट है कि हमने इसमें ये लिखना चाहिए where P and Q are co prime, कि दोनों के दोनों को प्राइम है, and Q is not equal to zero. P and Q are co prime. Co prime means होता है जो नंबर जिनके बीच में एच सी एफ वन हो, हाईएस्ट कॉमन वन हो, यानी किसी और नंबर से वो सेम नंबर से डिवाइड नहीं होते हो, जिसका एच सी एफ वन होता है। जैसे हमारे पास 25 और 24, ये दोनों के दोनों किसी सिंगल टेबल में नहीं आते, ना किसी ना सिंगल नंबर से डिवाइड, डिवाइड होते हैं, तो इसका एच सी एफ हमारे पास क्या होता है वन। यानी जैसे थ्री और फाइव हैं, ये दोनों आप दूसरे एक दूसरे को डिवाइड नहीं करते और एक दूसरे टेबल में नहीं आते, तो ये हमारे क्या है को प्राइम नंबर होते हैं, जिनके बीच में एच सी एफ हमारा वन हो उनको बोलते हैं को प्राइम नंबर्स, ठीक है। अब इसके बाद अगर पी बाई क्यू की फॉर्म में है, अब स्केयर करेंगे हम, स्केयर बोथ साइड, क्योंकि हमने रूट को खत्म करना है, बोथ साइड हम स्केयर करेंगे। अब इसमें हमने स्केयर किया रूट फाइव का स्केयर और इधर पी स्के पी बाई क्यू का होल स्केयर। यहाँ से रूट फाइव रूट से स्केयर रूट कैंसिल, क्योंकि रूट का मतलब होता है हाफ पावर और स्केयर करेंगे तो वहां से कैंसिल आउट हो जाएगी two. Root five equal to P square by में क्यू स्केयर। ओके, अब यहाँ से मल्टीपल फॉर्म में राइट करेंगे, फाइव या फाइव बाई वन लिख के क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। फाइव हमारे पास Q square equal to P square. अब हमने Q square equal to five उधर लेके जाएंगे तो पी स्केयर बाय में फाइव इस फॉर्म में राइट कर दिया, यानी हमने फाइव। अब फाइव इट मीन्स फाइव क्या है, पी स्केयर को डिवाइड कर सकता है, तो P square is divide by five, यानी पी स्क्वेयर हमारा फाइव से डिवाइड होता है। अगर किसी का स्क्वेयर डिवाइड होता है, जैसे हमारे पास थ्री नाइन का स्क्वेयर थ्री से डिवाइड होता है, तो नाइन का स्क्वेयर अगर थ्री से डिवाइड होगा तो नाइन मल्टीप्लाई नाइन होता है और बाय में थ्री, तो थ्री से थ्री, यानी अगर उसका स्क्वेयर उससे डिवाइड होता है तो वो नंबर भी उससे डिवाइड, यानी this implies जो P is divide by five, यानी पी भी फाइव से डिवाइड होगा। अब इसके अंदर पी फाइव से डिवाइड होता है, it means हमारे पास अगर कोई नंबर किसी को डिवाइड करता है तो उसको मल्टीपल फॉर्म में राइट कर सकते हैं। मान लो यानी सिक्स, अब इसको फाइव से डिवाइड करेंगे, फाइव सिक्स जा थर्टी, यानी अगर ये फाइव थर्टी को डिवाइड करता है तो ये किसी की मल्टीपल फॉर्म में आएगा, यानी फाइव सिक्स जा, यानी किसी की मल्टीपल फॉर्म में आ रहा है तो उस मल्टीपल वो नंबर हमें पता ही नहीं वो कितने पे गया। अगर डिवाइड करता है फाइव पी को तो ये हमारे पास एक वेरिएबल है, हमें पता ही नहीं कितने पे गया, यानी किसी की मल्टीपल फॉर्म में तो आएगा ही आएगा, तो उस मल्टीपल फॉर्म को एक अननोन नंबर मान लेते हैं, हम वेरिएबल मान लेते हैं। यानी तो लेट जो P किस फॉर्म में है हमारे पास equal to five multiply A form में, यानी फाइव ए, यानी जैसे थर्टी किसके मल्टीपल फॉर्म में आया, फाइव सिक्स जा थर्टी, तो हमारे पास ये P किस फॉर्म में आया, फाइव मल्टीप्लाई ए की फॉर्म में, ये हमारा वेरिएबल है, यानी पता नहीं कितने पे गया, ये हमारा वो नंबर है। अब हमने जो P को इक्वल टू लेट कर किया फाइव ए के में, अब ये हमारे पास इक्वेशन मान लेते हैं वन, तो put this value, put this value in first में। अब फर्स्ट में वे वैल्यू पुट करेंगे, हमारे पास क्या है, Q square equal to P की जगह हमारे पास क्या रखेंगे, फाइव ए का होल स्क्वेयर बाय में फाइव, क्यू स्क्वेयर फाइव का स्क्वेयर हमारे पास ट्वेंटी फाइव और ए का हमारे पास ए स्क्वेयर बाय में फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल आउट। अब हमने क्यू के बारे में करना है, फाइव को हम लेफ्ट राइट से लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास क्यू स्क्वेयर बाय में फाइव और ए स्क्वेयर आ जाएगा। अब हमारे पास ये क्यू, या अब इसके क्यू के डिवाइड में it means Q square same process is divide by five, तो क्यू स्क्वेयर फाइव से डिवाइड होता है वो बाकी सेम प्रोसेस होता है, तो Q also divide by five, Q भी फाइव से डिवाइड होगा। अब हमारे पास यहाँ पे आया है कि P भी फाइव बाय डिवाइड हो, फाइव से डिवाइड होता है और Q भी फाइव से डिवाइड होता है, दोनों को फाइव डिवाइड करता है P and Q को, लेकिन हमने क्या माना था, इनमें दोनों में एच सी एफ क्या आ गया हमारे पास वन, सॉरी फाइव आ गया, लेकिन हमारा एच सी एफ क्या था, को प्राइम नंबर है, इनका एच सी एफ वन था, ये तो को प्राइम का मतलब ये किसी सिंगल टेबल में आते ही नहीं है, लेकिन हमारे पास यहाँ आया फाइव से, यानी P, so P and Q both divide by five, divide by five, दोनों के दोनों फाइव से डिवाइड होते हैं, लेकिन ये कंट्राडिक्शन आ गई क्योंकि ये हमारे but P and Q are coprime, कि ये हमारे दोनों के दोनों क्या है, को प्राइम है। हमने तो एच सी एफ वन लिया था, एच सी एफ हमारा फाइव आ गया, तो क्या हुई ये, ये हमारे पास कंट्रा, तो दोनों ये को प्राइम आ गए, को प्राइम थे, लेकिन हमारे पास यहाँ एच सी एफ वन आ गया, तो ये हमारे पास कंट्राडिक्शन आ गई। सो आवर अजम्पशन, यानी हमारी जो कल्पना थी वो रॉन्ग है, आवर अजम्पशन इज रॉन्ग, हमारी जो कल्पना है वो रॉन्ग है। So root five is a irrational number, ये हमारी क्या है, इरेशनल नंबर है। ओके, तो this is your question number first. Dear students, complete your sum. Thank you, have a nice day.